पुनीत राजकुमार कहने को एक फिल्म अभीनेता थे, लेकिन फैंस के लिए वो सिर्फ फिल्म अभीनेता नहीं बलकि एक रोल मॉडल भी थे, करनाटक के मेगा स्टार पुनीत राजकुमार को गुजरे पांच दिन से उपर हो गए हैं, लेकिन भावनाओं का सैलाब थमने क नाम नहीं ले रहा है, सिर्फ परिवार वाले ही नहीं बलकि फैंस भी अभी तक गहरे सदमे में हैं, लोगों के लिए इस सच को कुबूल कर पाना बेहद मुश्किल हो रहा है कि पुनीत अब कभी लोट कर नहीं आएंगे, आए दिन पुनीत राजकुमार से जूरी कोई न इन तस्वीरों में दूर दूर तक सिर्फ और सिर्फ चपलों का धेर नजर आ रहा है, चपलों का ये धेर कोई ऐसा वैसा धेर नहीं बलकि गम में डूबे, उन लोगों की चपलों का धेर है, जो अपने प्रिय अभी नेता, अपने प्रिय अपुसर के अंतिम दर्शन करने के लिए पहुँचे थे इन तस्वीरों को करनाटक के एक फेमस जर्नलिस्ट एचार रंगनाथ ने ट्वीटर पर शेयर किया है तन्नर न्यूस चैनल पब्लिक टीवी के हेड एचार रंगनाथ ने इन तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखा कि बीबी एमपी के सफाई करमचारियों ने लाखो चपलों को इखटा किया क्यूंकि ये लोग पूनीत राजकुमार को नंगे पाउँ श्रधांचली देने गए थे श्रधांचली देते समय चपल पहनना हमारी संस्कृती का हिस्सा नहीं है इन तस्वीरों को देख कर समझा जा सकता है कि पूनीत राजकुमार के निधन के बाद कितनी भारी संख्या में दुखी फैंस उनके अंतिम दर्शन करने के लिए पहुँचे थे पतादे की 29 अक्टूबर को पूनीत राजकुमार का निधन काडिक अरिस्ट की वजह से हुआ था निधन के बाद उनके पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शनों के लिए बेंगलूरू के कांती रावा स्टेडियम में रखा गया था फैंस के बीच अपु के नाम से फेमस पूनीत राजकुमार को आखरी बार देखने के लिए लोगों की भारी भीड उमर पड़ी थी फिल्म और राजनीती जगत की तमाम बड़ी हस्तियां भी पूनीत राजकुमार को श्रधाँचली देने पहुँची थी जूनियर एंटियार तो पूनीत को अंतिम बार देखते ही फूट फूट कर रोने लगे थे कुछ हैसा ही हाल पूनीत की पत्नी दोनों बेटियों और बड़े भाई का भी था रविवार 31 अक्टूबर को राजकिय सम्मान के साथ पूनीत राजकुमार का अंतिम संसकार क्रांती वीरा स्टूडियो में किया गया इससे पहले 31 अक्टूबर की सुभा पाँच बजे अभीनेता की अंतिम यात्रा निकाली गई अपू के अंतिम सफर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे फैंस के हुजूम को सडको पर ना इखटा होने देने के लिए अभीनेता की अंतिम यात्रा सुभा सवेरे अंधेरे में ही निकाली गई थी ताकि कांति रावा स्टेडियम से क्रांती वीरा स्टूडियो तक भीड इखटी ना हो पाए अपने जीवन काल में कई नेक कारे कर चुके पुनीत राजकुमार जाते जाते भी एक नेक काम कर गए है पुनीत राजकुमार की दान की गई आँखों से चार युवा लोगों की जिंदिगी में रौशनी हो चुकी है साउथ फिल्म इंडस्ट्री में पुनीत राजकुमार को पावर स्टार का दरजा हासिल था उन्हें ग्रेट सन उफ करनाटक भी कहा जाता था अपने दंदार अभिने और सोशल वर्क की बदौलत पुनीत राजकुमार ने लोगों के दिलों में खास जगा बनाई थी बीरा रिपोर्ट एटवेंटिफोर